प्रेंट्स आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपनी यूट्यूब चैनल मोटिवीशन बाइदिक्षाम है प्रेंट्स आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो कोश्चन आपके एक्जाम में बार-बार रिपीट हुआ है उस कोश्चन के बारे मैं आप लोगों से शेयर करूंगी अपने नोट्स तो देखते हैं यह हमारा सीसी फर्स्ट का पिपर है लर्निंग अन्टीचिंग का 2017 और 2022 का आप देख सकते हैं कि 2017 में यह जो दस नमर में यह कोश्चन पुशा गया था कि गार्णा द्वारा प्रतिपादित बहु बुद्धी शिधान की व् तो यह रहा है तो इसमें देखते हैं इसको समझते हैं तो यह रहा इसका अंसल हम देखेंगे वर्ना का बहु बुद्धी सिध्धान तो गार्णा का बभु बुद्धी बताएं, ये साथ तरीकी से बताएं, ये साथ प्रकार की होती हैं, ये आपसे objective question भी पूछे तो इसका right answer होगा साथ, पहला होता है आपका साब्दिक बुद्धी, प्रेक्षीपन बुद्धी, संगीत बुद्धी, तारकीक गड़ित बुद्धी, सारेटिक गतिक बुद्धी वेक्तिगत आत्म बुद्धी और वेक्तिगत अन्य बुद्धी, इनको अब हम एके करके देखते हैं, तो ये मैं अपने note से बता रही हूं आप लोगों को, साब्दिक बुद्धी किसे कहते हैं, साब्दिक बुद्धी वा होती है, जिसके मात्य हमसे सब्दों और भासाओ का ग्यान होता है, जिन वेक्तियों में इनका विकास अधिक होता है, जैसे कि वकील, कवी, पत्रकार, आधि, तो ये किसके अंतरगत होगे, साब्दिक बुद्धी कहलाते हैं, सेकेंड आएगा हमारा तार की गडित बुद्धी, लॉजिकल, मैथामेटिकल, इंटेलिजेंस मतलब इसमें वेक्ति होते हैं, जो कि मैथामेटिक का कैल्कुलेशन करना अधिक बहुत तीवरता के साथ कर सकते हैं, इसका यूज जैसे एकाउंटेन के लिए, बैंकर के लिए, आधिक के लिए किया जाता है, फिर उसके बाद तीसरी बुद्धी है, इस्थानिक मतलब ये अपनी जगह पे ही नची चीज़ों का क्रिएक्ट करते हैं, इसमें शरीर को गती देने वाली बुद्धी होती है, और जिर वेक्तियों में इनका विकास अधिक होता है, वे अभीनेता, अभीनेत्री अधिक एलाते हैं, फिर नेक्स्ट है संगीत आत्मक बुद्धी, musical intelligence इस बुद्धी के अंतरगत वे वेक्ति होते हैं जिने संगीत में अधिक रुची होती है और जिन वेक्तियों में इनका विकास भी अधिक होता है जैसे सिंगर हो गया, सिंगर में बहुत ज्यादा फैमास है लता मंगीशकर जी आधि छटबा है हमारा अंता वेक्तिक बुद्धी, interpersonal intelligence इसके दवारा दूसरे वेक्ति के साथ कैसे हमको रहना है कैसे उनके साथ उनकी वेवार का पता लगाया जा सकता है तो जिन वेक्तियों में इनका विकास अधिक होता है जैसे नेता हो गए, समाजिक कारे करता हो गए आधि किस के अंतर करता जाएंगे, interpersonal intelligence के अंतर करता है अंता वेक्तिक बुद्धी, interpersonal intelligence मतलब ये वेक्ति वो होते हैं जो खुद के साथ इंटर करते हैं अपने आपको तो इनका विकास बहुत अधिक होता है ये अध्यात में गुरू भी बनते हैं कुछ से स्टडी करते हैं, कुछ से सारी चीज़ों को सीखते हैं आठवा पॉइंट है प्रकृति वादी बुद्धी मतलब इस बुद्धी में वेक्ति जो होते हैं जिनको प्रकृति का नौलेज होता है इसके करण विक्तिव में इनका विकास भी अधिक होता है जैसे किसान हो गया नेक्स्ट बुद्धी है अस्तित ववादी बुद्धी इस बुद्धी में विक्ति हर चीज के अस्तित के बारे में सोचता है जैसे हम इस दुनिया में क्यों आए हैं भगवान कौन है किसमें हमें रचा है तो ये सारी चीज़ें किसके अंतरगत आती हैं अस्तितवादी बुद्धी के अंतरगत इस तरीके से हमने बुद्धी के प्रकार कंप्लीट किया है तो फ्रेंट्स छोटी सी वीडियो आज यहीं होती है फिर मेंलेंगे नाए टॉपक के साथ तबए दिष्टा पर लाइक करें कॉमेंट करें सबस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूलेगा अफ्रेंड्स थेंक्स फॉर वाचिंग लाइक अं सब्सक्राइब इस वीडियो थेंक्यो फ्रेंड्स